नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से वादा किया था सामान्य हिंदी का दोस्तों यहाँ पर जो है लेके आ चुका हूँ पुराना पेपर mock test number upsi के लिए यहाँ पर आ चुका है 26। सामान्य हिंदी है दोस्तों, और सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वैसे तो होगा, लेकिन ये सभी क्वेश्चंस जो है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। 2017 का पुराना पेपर है तो आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ साथ upsi के लिए खास तौर से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है अनुचित विकल्प का दोस्तों यहाँ पर जोड़ा कौन सा है। अनुचित जो विकल्प है इनमें से उसका जोड़ा आपको बताना है। गलत जो है, मैंने अनुचित मतलब यही है कि गलत जो आपका जोड़ा है। तो देखेंगे अनुराग का दोस्तों यहाँ पर जो है विराग होता है, बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। विलोम ये सब है, ठीक है। कटु का मधुर, कटु वचन मधुर वचन आप सुने होंगे। अल्पज्ञ का बहु बहुज्ञ हो जाएगा। और दोस्तों उन्नत का अवनत होता है या फिर उन्नति का अवनति होता है, तो यहाँ पर उन्नत का उन्नति नहीं अवनत हो जाएगा, अवनत। तो यहाँ पर जो गलत है या फिर जो है अनुचित जो जोड़ा है वो है बी। नेक्स्ट बात करेंगे आधे अधूरा दोस्तों जो है ये किस विधा की रचना है, मतलब ये है क्या, कहानी है या फिर नाटक है या फिर उपन्यास है। तो देखिए आधे अधूरे दोस्तों मोहन राकेश जी का है भैया, क्या है ये, नाटक है। आधे अधूरे दोस्तों क्या है, नाटक है, और ये है मोहन राकेश द्वारा रचित। और याद रखेंगे इनके अन्य भी नाटक हैं जैसे आषाढ़ की, आषाढ़ का एक दिन और लहरों के राजहंस, ये सब जो है इनके नाटक हैं। एग्जाम में पूछा जा सकता है इसलिए हमने डिस्कस कर लिया आषाढ़ का एक दिन और लहरों के राजहंस, ठीक है। और ये आधे अधूरे आप जानते ही हैं। नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से भ्रांतिमान अलंकार का कौन सा उदाहरण है। तो कई बार आ चुका है ये, ओस के बिंदु चुग रही हंसिनी मोती जान, ये इसको जो है हंसिनी को मोती का दोस्तों यहाँ पर जो है ओस की बूंद जो है आ, को मोती जान रही है, मतलब उसको भ्रांति हो गया है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, भ्रांतिमान अलंकार का उदाहरण। नेक्स्ट बात करेंगे गायिका दोस्तों, इस गायिका शब्द का बहुवचन है, गायिका का जो है बहुवचन आपको बताना है। तो गायिका का हो जाएगा गायिकाएं, गायिकाएं जो है ऑप्शन बी में ठीक लिखा हुआ है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गायिकाएं। नेक्स्ट बात करेंगे मुंशी प्रेमचंद्र किस, मुंशी प्रेमचंद किस पत्रिका का दोस्तों संपादक रहे हैं, संपादक बताना था किस पत्रिका के। देखिए तो मुंशी प्रेमचंद जी जो है जो पत्रिका है वो है आपका हंस, संपादक रहे हैं हंस का, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सरस्वती का कौन है तो महावीर प्रसाद द्विवेदी याद रखिएगा। और प्रताप का कौन है भैया, प्रताप के हैं गणेश शंकर विद्यार्थी जी, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर नीचे दिए गए विकल्प में से कौन सा विकल्प गलत है, कौन सा इसमें गलत है। देखिए युद्ध का पर्यायवाची ही सब यहाँ पर बात किया गया, रण ये होता ही है, संग्राम होता ही है और समर आपका होता ही है। तो दोस्तों ये सभी आपके राइट हैं। मत्स्य का मछली होता है, मीन होता है, मकर होता है, ये भी आप जानते हैं कि दोस्तों यहाँ पर जो है कौन सा गलत है, गलत का यहाँ पर बताना था। तो दोस्तों यहाँ पर जो गलत है वो आपका सीधे सीधे दिखाई दे रहा है डी वाला। डी वाला दोस्तों कैसे गलत है, तो देखिए यहाँ पर जो है बादल का यहाँ पर मेघ दिया है, वायु और समीर दिया है। वायु और समीर जानते हैं किसका होता है, हवा का होता है भैया, किसका होता है, हवा का। तो यही गलत है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे बूंद बूंद ते घट भरे खाली स्थान है, ये जो आपका लोकोक्ति है इसको पूरा करना है। तो देखिए बूंद बूंद ते घट भरे टपकत रीतो होए, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यही आपका लोकोक्ति है कि बूंद बूंद से दोस्तों जो है आपका घड़ा भरता है, ये जो है इसी के लिए बताया गया है। तो टपकत रीतो होए, तो दोस्तों यहाँ पर जो है बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे ऊषा उदास आती है, ऊषा उदास आती है आपको बताना है। तो देख रहे हैं यहाँ पर उदास कब होता है, कौन होता है, इंसान होता है। तो इसमें मानवीकरण कर दिया गया है। जैसे कि मान लीजिए आपके बिजली छम छम करके चलती आती है, तो ऐसे करके कहते हैं, या फिर जो है धूप की किरण जो है मुस्कुराती हुई आई, तो मुस्कुराना, उदास होना, ये सब आदमियों का गुण है। तो मानवीकरण कर दिया गया उषा का भैया, सवेरे का, या फिर ठीक कह सकते हैं यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्राकृतिक चीज का, या फिर कहेंगे जड़ चीज का जो है उसमें चेतन का जो मतलब बता दिया जाता है उसको मानवीकरण कहते हैं। ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे जिसका दमन न किया जा सके वह दोस्तों कहलाता है, वह क्या कहलाता है, वह कहलाता है रिक्त स्थान है, तो यह कहलाता है दोस्तों अदम्य। अदम्य ए राइट आंसर हो जाएगा, अदम्य, जिसका दमन न किया जा सके उसको अदम्य कहते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दादी ने ढेर सारे खिलौने खरीदे, इस वाक्य में दोस्तों विशेषण बताना है। तो ढेर सारे हैं, ढेर सारे माने यहाँ पर जो है काउंट नहीं कर सकते हैं, अनिश्चित और संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित जो है संख्यावाचक विशेषण, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट बात करेंगे बघेली दोस्तों जो बोली है किस क्षेत्र में बोली जाती है, बघेली जो बोली है दोस्तों किस क्षेत्र में बोली जाती है, बघेली जबलपुर मध्य प्रदेश का ये है, बी राइट आंसर हो जाएगा। बघेल राजपूतों का आप जानते ही हैं, सुन सुन चुके हैं कि बघेल राजपूत होते हैं, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। बघेल खंड भी कहते हैं इलाका जो है उसका। तो ये सभी जो है आपके कहाँ के हैं दोस्तों, ये एमपी का है, मतलब कि ये जो है आपका राइट आंसर जबलपुर हो जाएगा। रीवा आपका नागौर हो गया, शहडोल, जबलपुर, सतना, मैहर के आसपास का क्षेत्र जो है ये लोग हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दिए गए विकल्पों में से उत्कंठा जो है, उत्कंठा दोस्तों समानार्थी आपको बताना है, उत्कंठा का समानार्थी कौन कौन है, तो उत्कंठा मतलब होता है उत्सुकता, अभिलाषा, ए राइट आंसर हो जाएगा, ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित विकल्पों में से संदेह अलंकार का दोस्तों उदाहरण का आपको विकल्प बताना है। संदेह अलंकार का उदाहरण इनमें से कौन सा विकल्प है? संदेह कहाँ पर हो रहा है? तो यहाँ पर देख रहे हैं डी वाले में क्या कहा जा रहा है, यह काया है या, या बताया जा रहा है ना, मतलब संदेह ही है, शेष उसी की छाया, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह काया है या शेष उसी की छाया, यहाँ पर दोस्तों संदेह जो है अलंकार है, जहां उपमेय में उपमान की समानता देखकर यह निश्चय नहीं हो पाता कि कौन उपमेय है और कौन उपमान, अर्थात संदेह बना रहता है, तो यहाँ पर संदेह अलंकार। नेक्स्ट बात करेंगे, अपने कठिन परिश्रम से व्यापार में लोग अपनी जड़ जमा लेते हैं, तो जो जड़ जमाना है इसमें रेखांकित किया है, मुहावरे का अर्थ बताना है। जड़ जमाने का क्या है, स्थिति मजबूत करना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जड़ जमा लेता है, option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, पिछले दो दिनों से पड़ रही ठंड और शीतलहर से अब यहाँ पर जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। तो भैया आप कई बार सुन चुके हो, जनजीवन, जनजीवन मतलब लोगों का जीवन, जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो option number A right answer हो जाएगा। खाली स्थान भरना था, बहुत ही आसान है, जनजीवन अस्त व्यस्त कई बार आप सुने हैं। यहाँ पर मिठाई का दोस्तों, मिठाई शब्द किस शब्द का एक वचन है, माने मिठाई जो है ये एक वचन है, इसका बहुवचन बताना है। बोल रहा है कि मिठाई जो शब्द है किसका एक वचन है, तो इसका कोई बहुवचन होगा उसी का तो होगा। तो मिठाई का दोस्तों जो बहुवचन है वो भैया मिठाइयाँ है, और लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पर सी में है। नेक्स्ट बात करेंगे, इनमें से कौन सी रचना ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? जो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है वही बताना है। देखिए बुनी हुई जो रस्सी है ये भैया भवानी प्रसाद मिश्र जी का है, भवानी प्रसाद मिश्र जी का कविता संग्रह है और इसको ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है। यामा दोस्तों महादेवी वर्मा का है, मिल चुका है इनको बयासी में, उन्नीस सौ बयासी में। और आप जानते हैं चिदम्बरा दोस्तों किसका है, ये भैया सुमित्रानंद पंत जी का, सु, सुमित्रानंदन पंत जी का है और दोस्तों इनको अठहत्तर में मिल चुका है। और दोस्तों उर्वशी जैसा कि आप जानते हैं दिनकर साहब का है, रामधारी सिंह दिनकर जी का है, दिनकर जी का है और इनके दो, इनको दोस्तों बहत्तर में मिल चुका है, बहत्तर में, बयासी में और अड़सठ में मिल चुका है। बुनी हुई रस्सी भवानी प्रसाद मिश्र इन्हीं को नहीं मिला हुआ है, मतलब इस विधा मतलब जो आपका रचयिता मतलब क्या कहेंगे वो रचना है दोस्तों उसको नहीं मिला हुआ है। नेक्स्ट बात करेंगे पुजारी शब्द का दोस्तों यहाँ पर स्त्रीलिंग बताना है, तो पुजारी का हो जाएगा पुजारिन और पुजारन या फिर पुजारिन ऐसे पढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्यों झटके से पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर छोटी की मात्रा होती है, ऋण में दोस्तों आपकी छोटी की मात्रा होती है, पुजारिन, पुजारिन दोस्तों यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे संस्कृत भाषा के शब्द जिनका हिंदी भाषा में प्रयोग करने पर रूप परिवर्तित नहीं होता है, माने हूबहू उठा के डाल देते हैं, तो उसको कहते हैं भैया तत्सम शब्द। उसको कौन सा कहते हैं? तत्सम। और चेंज होके होगा तो उसको कहेंगे तद्भव, ठीक है, तत्सम कहते हैं, बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे प्रत्येक खाली स्थान है सिखाता है कि आपस में से रहो। अब कैसे रहना है तो आप कई बार ये लाइन सुन चुके होंगे, अब कौन धर्म क्या सिखा रहा है ये बात बात की है, लेकिन यहाँ पर लाइन आप कई बार सुन चुके होंगे, प्रत्येक धर्म, ठीक है, प्रत्येक धर्म दोस्तों सिखाता है कि आपस में भाईचारे से रहो, ठीक है, भाईचारे से रहो, यानी ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे गुड़ के विपरीत नाम। गुड़ के विपरीत नाम कुछ और है और गुड़ एकदम गया गया गुजरा है। देखिए इसके लिए होता है आंख का अंधा और नाम है नयन सुख, यही उपयोग में लाया जाता है लोकोक्ति कि आंख का अंधा नाम है नयन सुख। अब यहाँ पर किसी की विक्षिप्तता के बारे में बात नहीं हो रही है या फिर किसी का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा है कि नाम रखा गया है कि राम जी, अब काम है भैया रावण वाला, ठीक है, तो ऐसा वाला चीज इसके लिए कहा जाता है। ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे इनमें से कौन सा विकल्प दोस्तों असंगत है, कौन सा इनमें से विकल्प है जो कि असंगत है, माने कि इसका संधि विच्छेद जो है सही नहीं है, वो आपको बताना है। तो असंगत दोस्तों यहाँ पर सी वाला है, हरियाली जो है, हरियाली के स्थान पर क्या होना चाहिए, हरियाली है, ये हरी यहाँ पर आली होना चाहिए, हरियाली होना चाहिए, तब भी आपका हरियाली बनेगा। सी यहाँ पर जो है असंगत है, शेष आपका सही है। पथ-, पथरीला के लिए है ये, उपहार के लिए है और अभियान के लिए है। नेक्स्ट दोस्तों आपका ये पैराग्राफ दिया था कि बचपन का नाम नरेंद्र नरेंद्रनाथ, मतलब ये बात हो रही है किसकी, ये बात हो रही है आपकी विवेकानंद जी की। ज्ञान विज्ञान और तर्कशील से संपन्न युवक श्री रामकृष्ण परमहंस के शिष्य विवेकानंद कर्मठ, साहसी, जुझारू और ओजस्वी युग पुरुष धर्म के पुनर्जागरण का बीड़ा उठाकर जब विवेकानंद ने सर्वधर्म सम्मेलन में शिकागो में भाषण दिया तो समस्त जनता मंत्रमुग्ध हो गई। उन्होंने दावा किया कि वेदांत दर्शन ही सर्वोच्च दर्शन है। 19वीं सदी के अंत तक जो लड़ाई धर्म धर्म के क्षेत्र में लड़ी जा रही थी, कालांतर में उसने स्वदेशी आंदोलन का रूप धारण कर लिया। 1908 से गुप्त क्रांति के जो जागरण संगठन बने उनकी मुख्य प्रेरणा भी जो है विवेकानंद की शिक्षाएं थी। विवेकानंद ने भारत के उत्थान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। माने ये जो ये बताया गया है आपका जो कहेंगे जो गद्यांश दिया गया इससे क्वेश्चन पूछा था। बीड़ा उठाने का मतलब क्या होता है भैया? जो बीड़ा उठाने का मतलब होता है संकल्प करना। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मतलब पैराग्राफ के हिसाब से। बाकी सब बीड़ा उठाने का मतलब कि कोई हाथ में ले लेना काम ऐसा वैसा, लेकिन ऑप्शन में ऐसा है नहीं, तो जैसा रहेगा वैसा आंसर करेंगे। किस लड़ाई ने दोस्तों यहाँ पर स्वदेशी का जो है रूप ले लिया, तो यहाँ पर देंगे कालांतर में दोस्तों स्वदेशी का रूप लिया। कौन सी? उन्नीसवीं सदी की जो लड़ाई धर्म की थी वो, यानी ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, धर्म की। नेक्स्ट बात करेंगे, आप मंत्र मुग्ध के स्थान पे कौन सा कर सकते हैं? तो जो मोहित हो जाते हैं उसी को मंत्र मुग्ध कहते हैं, सी राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों बताना है पूर्ववर्ती का विलोम शब्द निम्न विकल्पों में से कौन सा है? पूर्ववर्ती का हो जाएगा परवर्ती दोस्तों, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, पूर्ववर्ती का परवर्ती हो जाएगा विलोम। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से विभक्ति संबंधी त्रुटि वाला वाक्य पहचानिए। थोड़ा सा दोस्तों मैं फंबल हो जाता हूँ जल्दी जल्दी जब बोलता हूँ तो, ठीक है। तो विभक्ति क्या कहते हैं, विभक्ति संबंधी त्रुटि वाला वाक्य इसमें पहचानना था। तो दोस्तों यहाँ पर राधा बाजार जाती है, ये तो नहीं है आपका, राम घर जाता है, रामा घर को जाती है, तो यहाँ पर दोस्तों को जो आपका है राम घर, रामा घर जाती है रहना चाहिए। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर सी वाला जो है आपका विभक्ति संबंधी त्रुटि वाला वाक्य है, सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चुनाव कीजिए, कौन सा इसमें अशुद्ध है? कल तुमको कहाँ जाना, अब यहाँ पर प्रश्नवाचक लगना चाहिए था भैया, क्योंकि ये जो है आप जानते हैं कि ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ए ही यहाँ पर अशुद्ध है। नेक्स्ट बात करेंगे तीन में और ना तेरह में, ये दो दोस्तों जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या होगा? तो ये उपयोग में लाया जाता है महत्वहीन के लिए, मतलब तीन में भी नहीं और तेरह में भी नहीं, यानी महत्वहीन चीज़ के लिए ये मुहावरा उपयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे, इनमें से नागार्जुन द्वारा रचित रचना कौन सी नहीं है? तो दोस्तों इनमें से कोई एक नहीं है, यानी तीन होगा, तो तीन तीन आप इसमें सीख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं, अरे सॉरी, उस जनपद का कवि हूँ, उस जनपद का कवि हूँ, ये दोस्तों किसका है? ये त्रिलोचन जी का है भैया, ये त्रिलोचन जी का जो है कृति है और त्रिलोचन शास्त्री नाम है इनका। और नागार्जुन की बाकी सब है, यानी कि नागार्जुन का तुमने कहा था ये है, और पुरानी जूतियों का कोरस ये भी है, और बादल को घिरते देखा ये भी है, यानी ये तीनों है नागार्जुन जी का, याद रखिएगा। तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, बादल को घिरते देखा है, तीनों है, कौन सा नहीं है ये पूछा था त्रिलोचन जी का, ये है भैया उस जनपद का कवि हूँ, यही राइट आंसर इसका हो जाएगा डी। नेक्स्ट बात करेंगे बहुवचन का कौन सा विकल्प अनुचित है, माने गलत है। तो विधियां ऐसे ही लिखा जाता है, रीतियां दोस्तों यहाँ पर जो है, एक सेकेंड, रीतियां ऐसे लिखी जाती है, यह गलत है, यानी बी राइट आंसर हो जाएगा। नीतियां बिल्कुल सही है, तो दोस्तों यहाँ पर जो बी रीतियां जब ऐसा सही लिखा हुआ है तो ये मतलब उपयोग करने की जरूरत नहीं थी, तो बी यहाँ पर गलत है, रीतियां ऐसे नहीं लिखा जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, तब तो बहता समय शिलासा जम जाएगा। दोस्तों ये जो पंक्ति है इसमें अलंकार बताना है, कौन सा अलंकार है, तो सा से पकड़ लिए होंगे, कौन सा अलंकार है, तो दोस्तों सा से उपमा अलंकार है, डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे हिंदी साहित्य अकादमी, साहित्य अकादमी से पुरस्कृत रचना कल मुझे सुनना किसकी कृति है? कल मुझे सुनना ये जो है ये किसकी कृति है? तो ये भैया धूमिल की है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, धूमिल की रचना है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कल सुनना मुझे, सॉरी यहाँ पर कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे पूरा इनका नाम है, ठीक है। कल सुनना मुझे है और सुदामा पांडे इनका टोटल नाम है कि सुदामा पांडे धूमिल के नाम से इनको प्रसिद्धि प्राप्त है या फिर प्रसिद्ध हैं। धूमिल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इनके और भी रचनाएं हैं जो कि प्रसिद्ध हैं, एग्जाम में आ सकता है। मोचीराम, पटकथा, संसद से सड़क तक, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र, रोटी और संसद, घर में वापसी, भेंट, गांव हर तरफ धुआं है, मैंने घुटने से कहा, हरित क्रांति, ये सभी इनकी रचनाएं हैं, कृतियां हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, माँ ने पिताजी से सामान मंगवाया। देखिए आ, आया वाला जब काम होता है ना तो कौन सा यहाँ पर क्रिया है? तो भैया उठवाया, जब उठाया मान लीजिए आ गया तो ये काम ये प्रेरणार्थक नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर आ गया उठवाया तो यहाँ पर हो जाएगा प्रेरणार्थक। वैसे ही मंगवाया है तो डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, ये ट्रिक है, समझ लीजिए ट्रिक चाहे जो भी शॉर्ट में याद करने का, दिमाग में बैठाने का, जल्दी से कर सकते हैं, बाकी पढ़ेंगे तो टाइम लग जाएगा। नृप दोस्तों जो है नीचे दिए गए विकल्प में से किस शब्द का समानार्थी है? तो नृप दोस्तों किसका समानार्थ है? नृप, नृप है भैया भूप का और महीप का। नृप दोस्तों जो है ये भूप का और महीप का है और राजा के लिए सब उपयोग में होता है। ये सभी जो है भैया राजा के लिए उपयोग में आते हैं। नृप हो गया, भूप हो गया, महीप हो गया, तो ये जो है समानार्थी या फिर कह सकते हैं कि क्या कह सकते हैं, पर्यायवाची। नेक्स्ट बात करेंगे, पुल्लिंग परिवर्तन का दोस्तों सही विकल्प चुनना है। तो सम्राज्ञी है, मतलब ये स्त्रीलिंग वाला है, सम्राट हो जाएगा। ठकुराइन है और ठकुर है यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये भैया ठाकुर होता है, ठकुराइन का ठाकुर हो जाएगा, ठकुर लिखा हुआ है, ये गलत है। एक सेकेंड, सही विकल्प ही चुनना है तो ये तो गलत वाला है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कवित्री ठीक लिखा हुआ है, कवि दोस्तों यहाँ पर ठीक लिखा हुआ है, और मतलब सही वाला ही चुनना था, तो मतलब ये आपका कवि ठीक नहीं लिखा हुआ है। इसलिए दोस्तों कवित्री ठीक लिखा हुआ है, तो कवि में जो है छोटी की मात्रा होती है, माने सही वाला चुनना था ना, तो ये गलत है, ये भी गलत है। और रानी और राज लिखा है, राजा होता है, तो मतलब ये गलत तीनों हैं। एक सेकेंड, ये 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 गलत है, साम्राज्ञी और सम्राट सही है, यानी बिल्कुल क्वेश्चन सही है, ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। मुझे ही पढ़ने में थोड़ा लग रहा था। नेक्स्ट बात करेंगे, उन्होंने अपने ज्ञान को स्वयं तक खालिस्तान नहीं रखा, बल्कि ज्ञान को चाणक्य नीति में लिखकर खालिस्तान आने वाली पीढ़ियों को भी दिया। अब यहाँ पर देखिए स्वयं तक क्या रखते हैं, सीमित नहीं रखते हैं, ठीक है। तो सीमित जो है ऑप्शन नंबर यहाँ है और डी में है।
एक सेकेंड, हाँ सीमित है दोस्तों। देखिए हम अपना ज्ञान स्वयं तक सीमित नहीं रखे, ठीक है, समझ रहे हैं ऐसा, तो सीमित ही उपयोग यहाँ पर होगा ए और डी। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, नहीं रखा बल्कि बल्कि ज्ञान को चाणक्य नीति में लिखकर भविष्य में आने वाली पीढ़ियों को भी दिया, तो ए बिल्कुल राइट है। अपनी आने वाली, एक सेकेंड, अपनी भी हो सकता है, अपनी आने वाली पीढ़ियों को भी दिया। ए और डी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर दोनों हो जाएगा, ए और डी दोनों हो जाएगा, ठीक है, और बोर्ड ने भी ए और डी दोनों माना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, उत्साह वास्तव में खाली स्थान है और फिर खाली स्थान है कि मिली जुली अनुभूति है। मिली जुली अनुभूति किसकी किसकी? उत्साह दोस्तों वास्तव में, मतलब वास्तव में कर्म और फल की दोस्तों मिली जुली अनुभूति है, तो सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है, छात्र स्कूल गए, ये वाक्य में दोस्तों भूतकाल का कौन सा रूप है? भैया भूतकाल में बता दिया कि छात्र स्कूल गए थे, इसमें भूतकाल है, लेकिन कौन सा रूप है दोस्तों? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा गए थे, पूर्ण हो चुका है यानी पूर्ण वाक्य है, ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये आपके 40 क्वेश्चन थे जो कि प्रीवियस ईयर 2017 में पूछे गए थे। आशा करते हैं दोस्तों हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आया। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही मॉक टेस्ट पाने के लिए, ऐसे ही प्रीवियस ईयर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नेक्स्ट हमारे मॉक टेस्ट का इंतजार कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Like and share.